हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप लोग? सभी की तैयारी बढ़िया चल रही है? ठीक है, तो चलिए आज हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज हम लोग पार्ट फोर लेके आए हैं किसका? डेफिनेट इंटीग्रल का। तो आज के इस वीडियो में हम एक नए पैटर्न के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो here is my first question. ये क्वेश्चन है limit zero to one x into e power x into d x. ठीक है, अभी तक हम लोग क्या किए, अभी तक हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन के क्वेश्चंस को सॉल्व किए, अरिथमेटिक क्वेश्चंस को सॉल्व किए, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज के क्वेश्चंस को सॉल्व किए। तो आज हम एक दूसरे पैटर्न पे आ, काम करने वाले हैं। तो ये पैटर्न क्या है, इसको समझिए आप लोग। कैसे समझेंगे? दो फंक्शन है, एक फंक्शन है x और दूसरा फंक्शन है ex। x कौन सा फंक्शन है? अरिथमेटिक फंक्शन है। और e पावर x क्या है? एक, एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। तो जब कभी भी हमारे पास दो फंक्शन दिखे और दोनों फंक्शन किसमें हो, साथ में मल्टीप्लाई में हो, प्रोडक्ट में हो, तब हम इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं और सॉल्व करने के बाद उसमें लिमिट कैसे पुट करते हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। ठीक है, तो बने रहेगा लास्ट तक वीडियो में, क्योंकि आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पे समझ में देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए अब उसके बाद ये तो हम समझ गए कि ये हमारे कौन से टाइप का पैटर्न है कि जब हमारे पास दो अलग-अलग फंक्शन हो और दोनों किसमें हो, मल्टीप्लाई में हो, तो हमें कुछ इस तरह के फंक्शंस को कैसे सॉल्व करते हैं आज हम यहाँ पे समझने वाले हैं। तो देखिए, इसको सॉल्व करने से पहले मैं यहाँ पर आपको एक इसका इंट्रोडक्शन दे देता हूं। ठीक है, तो जब कभी भी हमारे पास में, जब कभी भी, क्योंकि ये आप लोग इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं पहले भी, तो जब कभी भी हमारे पास में दो फंक्शन, एक एफ एक्स और दूसरा जी एक्स हो और साथ में क्या हो, मल्टीप्लाई हो, तो उसे हम क्या करते हैं, उसे हम सॉल्व करते हैं। किससे सॉल्व करते हैं बताएंगे क्या आप लोग कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएंगे। इंटीग्रेशन बाय पार्ट से। किससे करते हैं हम लोग? इंटीग्रेशन बाय पार्ट से। अब ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट क्या होता है? इंटीग्रेशन बाय पार्ट क्या है? एक तरह का फॉर्मूला है जिसमें हम लोग इसको अप्लाई करते हैं। कैसे है फॉर्मूला देखो, तो अब इन दोनों में, इन दोनों फंक्शंस में अगर मैं किसी एक को फर्स्ट और किसी एक को सेकंड, अब यहाँ पे बात आती, बात आएगी कि हम इन दोनों फंक्शन में किसको फर्स्ट लें और किसको सेकंड लें। तो अब यहाँ पर आप लोग बात हमेशा याद रखेंगे, किसको याद रखेंगे? I L A T E, इसको हमेशा याद रखेंगे आप लोग, I L A T E. ठीक है, हमेशा जब भी, जब हम फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, ये रूल है I L A T E, इसको हम लोग क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। यहां पर आई जो है वो किसको बता रहा है, वो इनवर्स फंक्शन। इनवर्स फंक्शन का मतलब क्या है, जैसे आ गया साइन इनवर्स, ठीक है, जैसे आ गया साइन इनवर्स, जैसे आ गया कॉस इनवर्स, जैसे आ गया टेन इनवर्स, जैसे आ गया Cot inverse, cosec inverse, sec inverse. तो ऐसे फ़ंक्शन क्या होंगे? इनवर्स फ़ंक्शंस के कैटेगरी में आएँगे। इतनी बात समझ में आई? अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा हमारे पास है एल। एल का मतलब क्या होता है? लॉगरिथमिक फ़ंक्शन, मतलब लॉग के जो भी फ़ंक्शन होंगे, लॉग से रिलेटेड जितने भी फ़ंक्शन होंगे वो क्या कहलाएँगे? लॉगरिथमिक फ़ंक्शन। और वो कहाँ पे स्टैंड करेगा? सेकंड पोजीशन पे स्टैंड करेगा। थर्ड हम बात करते हैं अरिथमेटिक फ़ंक्शन। ए का मतलब क्या है? अरिथमेटिक फ़ंक्शन। अगर कहीं पर भी x, x square, x cube इस तरह से रिलेटेड हमारे पास फ़ंक्शन दिखेंगे तो उसे हम किसमें कौन सी कैटेगरी में अप्लाई करेंगे? उसको हम कैटेगरी में अप्लाई करेंगे थर्ड कैटेगरी। और थर्ड कैटेगरी में क्या है हमारे पास? ए मतलब अरिथमेटिक फ़ंक्शन। तो हमेशा याद रखेंगे फ़र्स्ट क्या आएगा? ए सॉरी आई। आई क्या होता है? इनवर्स। उसके बाद क्या आता है? लॉगरिथमिक। उसके बाद क्या आता है? अरिथमेटिक। फिर उसके बाद हम बात करेंगे टी का। टी किससे रिलेट करेगा? ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन से। ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन में क्या आता है? साइन थीटा आता है, कॉस थीटा आता है, टेन थीटा आ जाता है और उनके कंपोनेंट भी आते हैं। तो टी का मतलब क्या हो गया यहाँ पर? ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन हो गया। और बात करते हैं लास्ट, हमारे पास लास्ट है एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन। ई का मतलब क्या है? एक्सपोनेंशियल मतलब e power x, e power minus x. कुछ इस तरह के अगर फ़ंक्शन आपको दिखेंगे तो वो क्या होंगे? एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन होंगे। समझ में आया? तो I L A T E को हमेशा याद रखना है। और इसको कैसे याद रखना है? हम बस I L A T, I let, I let, I let करके इसको हमेशा याद रखना है। समझ में आ गई बात? तो इसको हम क्यों पढ़े? इसको हम पढ़े जब हम इन दोनों फ़ंक्शंस में से किसी एक फ़ंक्शन को जब हम फ़र्स्ट लेंगे और सेकंड लेंगे, दूसरे को सेकंड, तो फ़र्स्ट किसको लेंगे? हमेशा याद रखना फ़र्स्ट किसको लेंगे। तो इन दोनों फ़ंक्शंस में देखो, अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँ, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करूँ, तो इसमें कौन कौन से फ़ंक्शन हमें दिख रहे हैं? सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई होना चाहिए कि हमारा फ़ंक्शन कौन कौन सा है। अब इसमें दो फ़ंक्शन हमें दिख रहे हैं। पहला फ़ंक्शन है अरिथमेटिक, क्योंकि वहाँ पर एक्स, एक्स आ रहा है, और दूसरा फ़ंक्शन हमें दिख रहा है ई पावर एक्स, जो कि क्या है? एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन। तो इसमें हम कहां से नीचे, कहां से ऊपर से नीचे की तरफ़ जाएँगे, कहां से ऊपर से, ऊपर से नीचे की तरफ़ देखेंगे, कहां से देखेंगे? ऊपर से नीचे की तरफ़ देखेंगे, और जो फ़ंक्शन पहले आ जाएगा उसको हम फ़र्स्ट ले लेंगे, और जो सेकंड होगा उसको तो सेकंड लेना ही है। समझ में आई क्या बात? कि ऊपर से नीचे की तरफ़ देखना है, जो भी फ़ंक्शन पहले आ जाता है उसको हम फ़र्स्ट लेंगे और दूसरे वाले को, बाजू वाले को क्या ले लेंगे? सेकंड फ़ंक्शन ले लेंगे। क्लियर हो गई बात क्या? ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस फ़ंक्शन में, इस क्वेश्चन में हमारे पास x जो है वो क्या है? एक अरिथमेटिक फ़ंक्शन है। तो यहाँ पे देखो i क्या है? I तो हमारा इनवर्स है, नहीं चलेगा। L क्या है? लॉगरिथमिक है, नहीं चलेगा। A, ए क्या है? अरिथमेटिक फ़ंक्शन है। तो अरिथमेटिक फ़ंक्शन जो है वो, और लास्ट में देखो e power x, e power x क्या एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन है। एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन हमेशा कहाँ पे रहता है? लास्ट में रहता है। तो पहले कौन सा आया? पहले आया हमारे पास अरिथमेटिक फ़ंक्शन। इस वजह से यहाँ पर ये जो x होगा वो हमेशा फ़र्स्ट होगा और e power x हमेशा सेकंड होगा। ऐसा भी याद रखते हो कि कभी भी अगर एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन आपको दिखेगा तो वो हमेशा सेकंड फ़ंक्शन होगा। कभी भी आपको एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन दिखेगा तो वो हमेशा क्या होगा? सेकंड फ़ंक्शन होगा। मतलब e power x हमेशा सेकंड फ़ंक्शन रहेगा जब भी कोई भी क्वेश्चन में अगर आपको एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन दिखता है तो। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात कर रहे थे इंटीग्रेशन बाय पार्ट की। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट में मान लेते हैं, अभी ये तो हमें आइडेंटिफाई नहीं है कि एफ एक्स क्या है और जी एक्स क्या है। मान लेते हैं हमारे पास एफ एक्स जो है वो कितना है, फ़र्स्ट फ़ंक्शन है, ये एफ एक्स हमारा फ़र्स्ट फ़ंक्शन है और जी एक्स हमारा सेकंड फ़ंक्शन है, इसको हम लोग मान लेते हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे हम इसका इंटीग्रेशन, कैसे करेंगे? इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगाते हैं और इसके लिए एक फॉर्मूला है जिसे आपको पता होना चाहिए। अगर आप इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो मैं अभी लिखने वाला हूँ वो चीजें आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको वो चीजें नहीं पता है तो आप इसको कभी भी सॉल्व नहीं कर पाएँगे, ठीक है। चलिए इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगाते हैं। तो हमेशा याद रखना जो फर्स्ट फ़ंक्शन होगा उसको हम एज it is लिख देंगे। समझ में आना, ध्यान से इसको देखना कि जो भी फर्स्ट फ़ंक्शन होगा, हम फर्स्ट फ़ंक्शन सेकंड फ़ंक्शन कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, हम I L A T E से आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है। तो जो भी हमारा फर्स्ट फ़ंक्शन होगा, इस फर्स्ट फ़ंक्शन को हमेशा एज it is लिख लेना है। लिख लिए, एफ एक्स को हम एज it is लिख दिए। सेकंड फ़ंक्शन जो हमारे पास सेकंड फ़ंक्शन कौन सा है, जी एक्स है। तो सेकंड करना है, इंटीग्रेशन करना है। समझ में आया? फर्स्ट फ़ंक्शन को एज it is रखना है और सेकंड फ़ंक्शन का हमें इंटीग्रेशन कर देना है। जो भी फ़ंक्शन होगा उसको हमें इंटीग्रेशन करना है और इंटीग्रेशन हम लोग जानते हैं कैसे करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। First function as it is, second function का इंटीग्रेशन, फिर लगाएँगे माइनस साइन। कौन सा साइन? Minus sign. उसके बाद उसके बाद ध्यान से देखेंगे जो ये फर्स्ट फ़ंक्शन है, जो ये फर्स्ट फ़ंक्शन है, इस फर्स्ट फ़ंक्शन का हमें क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। मतलब d by d x of f x. क्या समझे? D by d x of f x. ये जो हमारा फर्स्ट फ़ंक्शन था इसको हम लोग को अब क्या करना है, यहाँ पर डिफरेंशिएशन करना है और जो सेकंड फ़ंक्शन होगा उसका हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। सेकंड फ़ंक्शन का हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। ये जो सेकंड फ़ंक्शन है, इसको हम लोग को क्या करना है? इंटीग्रेशन। तो जब इसको सॉल्व करने के बाद, इसको सॉल्व करने के बाद जो भी वैल्यू आएगी, उसका एक बार और इंटीग्रेशन होगा। इसका एक बार और क्या होगा? इंटीग्रेशन। तो ये हमारा क्या है? ये हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला आएगा किसका? इंटीग्रेशन बाय पार्ट का। इसी फॉर्मूले को यूज़ करके हम दो अलग अलग फ़ंक्शन जो कि मल्टीप्लाई में है, इसको सॉल्व कर सकते हैं। समझ में आया? एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि जब भी हमारे पास में दो अलग अलग फ़ंक्शन रहेंगे तो हम सबसे पहले उनको आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा फ़र्स्ट फ़ंक्शन है और कौन सा सेकंड फ़ंक्शन। जैसे ही हमारे पास आइडेंटिफाई आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा कि ये फ़ंक्शन हमारा फ़र्स्ट है और दूसरा फ़ंक्शन सेकंड फ़ंक्शन है, तो हम क्या करेंगे, फ़र्स्ट फ़ंक्शन को as it is, second function का इंटीग्रेशन करेंगे, माइनस लगाएँगे, फ़र्स्ट फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन करेंगे, सेकंड फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन करेंगे। यहाँ से जो भी वैल्यू आती है, जो भी फ़ंक्शन आता है, उसका एक बार और हम लोग क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। तो वहाँ से हमारा जो इंटीग्रेशन बाय पार्ट वाला फ़ंक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आया? तो अब हम इसी फॉर्मूले को यहाँ पर यूज करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि हमने ये जान लिया कि यहाँ पर दो फ़ंक्शन है और दोनों फ़ंक्शन किसमें है, मल्टीप्लीकेशन में है। और हमने ये भी जान लिया कि x जो है वो हमारा फ़र्स्ट फ़ंक्शन होगा और e पावर x हमारा क्या होगा, सेकंड फ़ंक्शन होगा। ठीक है, तो चलिए फॉर्मूला हम लोग अप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अप्लाई इंटीग्रेशन बाय पार्ट। ठीक है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट हम लोग यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। अब ध्यान से देखते जाएँगे कैसे करेंगे। देखो फ़र्स्ट फ़ंक्शन हमारा क्या है, x है, तो x को एज इट इज़ रखिए। ठीक है, सेकंड फ़ंक्शन हमारा क्या है, e पावर x, तो e पावर x का हम लोग क्या कर देंगे, सॉरी इंटीग्रेशन करेंगे। e पावर x का हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेशन, और लिमिट लगा देंगे जीरो से वन। ध्यान से देखते जाइएगा। ठीक है, अब यहाँ पर लिमिट भी है ना, तो लिमिट को भी कैसे पुट करना है उसको भी ध्यान से देखते जाइएगा। फिर लगाएँगे क्या, माइनस। माइनस के बाद जो हमारा फ़र्स्ट फ़ंक्शन था इसको हम लोग को क्या करना था, डिफरेंशिएट करना था। तो चलिए एक बार मैं पूरा एक बार फॉर्मूला लिख लेता हूं, तो ये हो जाएगा हमारा डिफरेंशिएशन। फ़र्स्ट फ़ंक्शन का हम डिफरेंशिएशन करेंगे इनटू सेकेंड फ़ंक्शन का हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है, तो सेकेंड फ़ंक्शन का हमारा इंटीग्रेशन हो गया। उसके बाद उसके बाद एक बार और हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। एक बार और हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। समझ में आई क्या बात, जीरो से वन पे इतनी बात क्लियर हो गई। ठीक है, अब कर देते हैं, चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। क्या आएगा, x तो हमारा x है, ठीक है, e पावर x का इंटीग्रेशन क्या होगा बताओ, e पावर x का इंटीग्रेशन तो e पावर x होता है, और लिमिट हम लोग पूरे में लगाएँगे भाई, ऐसा नहीं है कि x बाहर कर दिए, ऐसा कभी नहीं करेंगे। ठीक है, ये हम x एक बाहर किए कब, जब हम फॉर्मूला अप्लाई कर रहे थे। जब हम लिमिट को अप्लाई करेंगे ना, तब यहाँ पर x भी आएगा, फ़र्स्ट फ़ंक्शन भी आएगा। इसको बात को हमेशा याद रखेंगे। ठीक है, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, ये x को बाहर ही कर देते हैं पूरा, इसको बस केवल e पावर x का ही इंटीग्रेशन करते हैं, और इंटीग्रेशन करने के बाद वो तो इंटीग्रेशन होगा, लेकिन लिमिट जो होगी वो पूरे में पुट होगी। इतनी बात क्लियर हो गई।
ठीक है, ऐसी गलती नहीं करेंगे ना, ठीक है। माइनस, उसके बाद माइनस, माइनस के बाद देखो, माइनस के बाद लिमिट हम जीरो से वन पुट कर दिए। अभी देखो ये हमारे पास जो x था, x का हमें डिफरेंशिएशन करना था x के रिस्पेक्ट में, तो क्या वैल्यू आएगी, वन आएगा, और e पावर x का इंटीग्रेशन हो जाएगा तो e पावर x हो जाएगा। फिर ये dx जो भी वैल्यू आई एक बार फिर से इंटीग्रेशन होगा ना, वही तो फॉर्मूला है, एक बार फिर से इंटीग्रेशन कर दो। तो यहाँ पर चलो एक बार इसमें अभी नहीं करते पुट, इकट्ठा कर देंगे, इकट्ठा ही हम लोग लिमिट पुट कर देंगे। माइनस यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, one into e power x, मतलब ई पावर एक्स, और ई पावर एक्स का इंटीग्रेशन हम जानते हैं क्या कितना होता है, ई पावर एक्स ही होता है। तो ये हो जाएगी लिमिट जीरो से वन। इतनी बात समझ में आई क्या? सबसे सिंपल क्वेश्चन है ये, ठीक है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट का क्लियर हो गई। अब हमें क्या करना है, अपर लिमिट पुट करना है और minus lower limit. Upper limit क्या है यहाँ पर, वन है, तो x की जगह जहां जहां x होगा वहां पर हम लोग वन पुट कर देंगे, तो कर लो यहाँ पर one into e power one, ऐसे ही आएगा, one into e power n minus यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो zero into e power zero, ऐसे ही कुछ आएगा, ठीक है। माइनस अब यहाँ पे पुट कर दो तो ई पावर वन माइनस क्या हो जाएगा, ई पावर माइनस में ई पावर जीरो, ऐसा कुछ आएगा, ठीक है। चलिए अब उसके बाद देखो यहां पर क्या हो जाएगा, ई, ई पावर वन तो ई हो गया, माइनस ई पावर जीरो तो कितना होता है, ई पावर जीरो किसी में भी पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू वन हो जाती है, लेकिन ये किसके साथ मल्टीप्लाई है, जीरो के साथ, तो ये हमारा वैल्यू जीरो हो जाएगी। माइनस में यहाँ पे क्या आएगा, ई पावर वन तो मतलब ई, और माइनस ई पावर जीरो का मतलब कितना हुआ, वन हुआ। तो इसको सॉल्व किए तो ई माइनस ये तो खत्म हो गया, ठीक है, ये तो हमारा खत्म हो गया, माइनस में ई और ये प्लस में वन, ये दोनों कैंसिल हो गए, बचा कितना वन, तो वन हमारा क्या हो गया, आंसर आ गया। समझ में आया? तो इस तरह से हमें क्या करना है, जो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स वाले क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करना है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देखते हैं, उसको भी सॉल्व करते हैं, फिर क्वेश्चन देखेंगे उसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। अभी देखिए हमारा ये सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, लिमिट वन से टू है और log x divide by x square है, ठीक है, log x divide by x square. इसको हम लोग क्या करना है, इसको हम लोग का इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं। अब इसको सॉल्व करेंगे जब हम लोग, तो इसको कैसे करेंगे, इसको भी हम लोग यहाँ पे इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगा सकते हैं, लगा सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं, देखो ये जो वन बाई एक्स स्क्वायर है एक फंक्शन हो गया, कैसे, देखो यहाँ अगर मैं इसको आई के इक्वल कर लूं, लेट कर लूं, लेट I equal one से टू, ठीक है, log x divide by x square into d x ऐसा कुछ हम लोग बना लिए। अब उसके बाद देखो, इसको हम लोग कैसे सेपरेट कर सकते हैं, वहाँ पे देखो। ये वन बाई एक्स स्क्वायर हो गया और इंटू लॉग एक्स और इंटू डी एक्स ऐसा ऐसा हम लोग लिख सकते हैं क्या? ऐसा हम लोग लिख सकते हैं? ठीक है, लिख लिए। दोनों मल्टीप्लाई में है और ये एक फ़ंक्शन है और ये एक दूसरा फ़ंक्शन है। है कि नहीं है? तो जब दो फ़ंक्शन हो, साथ में क्या हो, मल्टीप्लीकेशन में हो तो हम यहाँ पर इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगा सकते हैं। बिल्कुल लगा सकते हैं। तो अब बात आएगी कि यहाँ पे कौन सा फ़र्स्ट होगा और कौन सा सेकंड होगा। तो बताओ कौन सा फ़र्स्ट होगा? तो हम कहाँ पे चलेंगे? आई लेट में चलेंगे। आई सबसे पहले ऊपर से नीचे की तरफ़ आएँगे। आई का मतलब क्या है? इनवर्स है। वो तो है नहीं, इनवर्स फ़ंक्शन है क्या? नहीं है, हटाओ। I L, L का मतलब क्या है? लॉगरिथमिक फ़ंक्शन। लॉगरिथमिक फ़ंक्शन है क्या इसमें? बिल्कुल है। तो ये फ़ंक्शन हमारा क्या हो जाएगा? फ़र्स्ट। तो जब ये फ़र्स्ट हो गया, ये तो कुछ भी हो, ये तो हमारा सेकंड फ़ंक्शन हो ही जाएगा। अब आगे देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, समझ में आया? तो ये हम लोग को, हम लोग को समझ में आ गया कि कौन सा फ़र्स्ट फ़ंक्शन होगा, कौन सा सेकंड फ़ंक्शन। जैसे ही हमारा फ़र्स्ट फ़ंक्शन और सेकंड फ़ंक्शन आइडेंटिफाई हो गया तो हम क्या करेंगे, बाई पार्ट यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। तो अप्लाई इंटीग्रेशन बाई पार्ट, ठीक है। चलिए अप्लाई करते हैं। तो ध्यान से देखेंगे कैसे अप्लाई करेंगे। फ़र्स्ट फ़ंक्शन को एज इट इज, अब मैं अप्लाई करने जा रहा हूं, ठीक है। फ़र्स्ट फ़ंक्शन को आई के इक्वल करके फ़र्स्ट फ़ंक्शन को एज इट इज कर दिए, ठीक है। सेकंड फ़ंक्शन का हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन। तो ये हमारा सेकंड फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन, लिमिट लगा दो वन से टू, माइनस फ़र्स्ट फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन, फ़र्स्ट फ़ंक्शन का क्या करना है हमें, डिफरेंशिएशन, और सेकंड फ़ंक्शन का हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है, और जो भी वैल्यू आएगी उसका एक बार और हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन कर देना है। ऐसे ही है क्या, यही चीज लिखा हुआ है। फ़र्स्ट फ़ंक्शन को as it is, second function का इंटीग्रेशन माइनस फ़र्स्ट फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन इनटू सेकंड फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन और होल का एक बार और इंटीग्रेशन, ऐसे ही करना है। चलिए यहाँ पे क्या आएगी वैल्यू देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर देखो ये हमारा log x तो log x ही रहेगा, इसका तो कुछ होगा नहीं। वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा, वन बाई एक्स स्क्वायर का integration minus one by x होगा। होगा कि नहीं होगा भाई? माइनस वन बाई एक्स होगा कि नहीं होगा इंटीग्रेशन? जब इसका इंटीग्रेशन हो गया तब हम दोनों में लिमिट पुट करेंगे ना, वन से टू में। समझ में आया क्या? वन बाई एक्स स्क्वायर का जो इंटीग्रेशन होगा वो क्या होगा, माइनस वन बाई एक्स। जिसको नहीं समझ में आया यहाँ देख लो, वन बाई एक्स स्क्वायर है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, x power minus two. X power minus two का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, minus x power minus two का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा भाई बताओ, ये हो जाएगा x power minus one divide by minus one, मतलब माइनस वन बाई एक्स। ऐसे ही आएगा क्या? ठीक है, तो इसको हम क्या कर देते हैं, रफ कर देते हैं। ये तो अभी ऐसे ही हम लोग समझ रहे थे, ये हमारा रफ हो गया। ठीक है, समझ में आया? अब फिर चलते हैं, ये आई था तो इसको आई ले लेते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारा क्या हो गया, फर्स्ट फंक्शन तो ऐसे ही था, सेकंड फंक्शन का हमने इंटीग्रेशन कर दिया तो उसका आया माइनस वन बाई एक्स और लिमिट पुट कर दी टू से वन, ठीक है। अब फिर लगाएंगे क्या, माइनस, ध्यान से लगाते जाएंगे, सारी चीजें हम लोग करते जाएंगे माइनस में। अभी अंदर का पूरा कर लेते हैं, उसके बाद एक बार और इंटीग्रेशन कर देंगे। अंदर में क्या लिखा हुआ है, one by sorry log x, log x का जो डिफरेंशिएशन होगा वो कितना होगा, वन बाई एक्स होगा। और इसका इंटीग्रेशन का बताओ, इसका integration one by x square का इंटीग्रेशन क्या होगा, माइनस वन बाई एक्स, यही होगा, यही होगा कि नहीं होगा। और फिर हमारे पास क्या है, लिमिट है वन से टू। ये तो अंदर का हम लोग कर लिए डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन कर लिए, उसके, उसके बाद जो भी वैल्यू आएगी उसका एक बार और इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, तो ये हमारा एक बार और हम इंटीग्रेशन कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, लॉग एक्स है और माइनस वन बाई एक्स है, तो इस माइनस को हम बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। माइनस को आई भी तो है ना, आई भी है, इसको आई भी लिख लो भाई, आई भी लिखते जाओ, तो I equal minus को हम बाहर निकाल दिए, बाहर बाहर निकाल दिए। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार अच्छे से लिख देते हैं log x divide by x one से टू, लिमिट हमें पुट करनी है, ठीक है। अब देखो ये माइनस है, ये माइनस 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 क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आएगा वन से टू और ये क्या वैल्यू आ जाएगी, वन बाई एक्स स्क्वायर और ये डी एक्स बन जाएगा, इतना ही बनेगा, ठीक है। अब देखो I equal, ये माइनस तो हमारे पास माइनस है। अब लिमिट पुट कर दो, लिमिट पुट कर देंगे तो सबसे पहले अपर लिमिट पुट करेंगे तो क्या आएगा, log two divide by two आएगा। Log x divide by x है तो log two divide by two आएगा क्या, बिल्कुल आएगा, माइनस। अब देखो log वन डिवाइड बाई कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। Upper limit minus lower limit put कर दिए, कर दिया, प्लस यहां देखो वन बाई एक्स स्क्वायर, अब वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा, वन बाई एक्स स्क्वायर का integration minus one by x होगा और लिमिट हमारी जीरो से वो सॉरी वन से टू आ जाएगी, आ जाएगी क्या, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। अब उसके बाद देखो ये I equal, इसको यहाँ पे हटा देगा इसको, चलो भाई हट जाओ, पूरा हट जाएगा, हट गया, ठीक है। अब देखो हाँ I equal ये हो गया हमारा माइनस में, ये हो जाएगा log two divide by two, log one, log one की वैल्यू कितनी, जीरो, तो ये पूरा हमारा टर्म क्या बन गया, जीरो, तो ये हमारा इतना आ गया, आ गया। अब देखो ये माइनस साइन आ जाएगा, माइनस साइन, ये स्क्वायर नहीं लगा हुआ है ना, माइनस साइन इधर आएगा तो ये माइनस बन जाएगा, माइनस बन जाएगा। अब उसके बाद वैल्यू पुट कर दो तो one by two minus one by one, upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट कितनी है, टू है, तो ये हो जाएगा वन बाई टू और माइनस में लोअर लिमिट क्या है, वन है, तो वन बाई वन बन जाएगा।
बन जाएगा। तो ये हो गया हमारा आई माइनस में ये क्या बनेगा, लॉग टू बाई टू, और क्या करेंगे, माइनस वन बाई टू कर दो और माइनस माइनस प्लस वन बन जाएगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। समझ में आया, आया कि नहीं आया? तो यही हमारा क्या बन गया, आंसर बन गया। ठीक है, ठीक है। ये चलिए एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन अच्छा है, इसको सॉल्व करने में मजा आएगा। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो लिमिट है जीरो से two pi e power x into sine pi by four plus x by two. ठीक है, इसको चलिए सॉल्व करते हैं। तो अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो इसको हम लोग वैसे ही कैसे, हम पुट इसको हम एक इंटीजर मान लेंगे, इंटीग्रल मान के सॉल्व करेंगे तो I equal zero से टू पाई, ठीक है, e power x into sine pi by four plus x by two into d x. ठीक है, चलिए अब इसके बाद फिर से हम यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लिए कि ये एक फंक्शन है और ये दूसरा फंक्शन है, दो फंक्शन है, दोनों मल्टीप्लाई में है। तो हम यहाँ पर आई, हम यहाँ पर क्या करेंगे, इंटीग्रेशन बाय पार्ट अप्लाई करेंगे। इंटीग्रेशन बाय पार्ट अप्लाई करने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि कौन सा फंक्शन फर्स्ट होगा और कौन सा फंक्शन सेकंड फंक्शन होगा। तो यहाँ पे दिख रहा है ई पावर एक्स, और ई पावर एक्स क्या है, एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, और एक्सपोनेंशियल फंक्शन हमेशा क्या होता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन हमेशा सेकंड फंक्शन होता है। तो साइन वाला क्या हो जाएगा, हमारा फर्स्ट फंक्शन हो जाएगा। ऐसे भी याद रख सकते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो जब हम आइडेंटिफाई कर लिए कि कौन सा फंक्शन फर्स्ट है कौन सा फंक्शन सेकंड है, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम अप्लाई करने वाले हैं, अप्लाई इंटीग्रेशन बाय पार्ट। ठीक है, चलिए अप्लाई करते हैं। तो अप्लाई करने में हमारे पास फर्स्ट फंक्शन क्या है, sine pi by four plus x by two. तो इसको हम क्या करते हैं, एज इट इज लिख देते हैं, क्योंकि फर्स्ट फंक्शन हमारा क्या रहता है, एज इट इज रहता है। ठीक है, अब उसके बाद सेकंड फंक्शन हमारे पास क्या है, ई पावर एक्स है, तो इसका हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। ठीक है, इसका हम लोग इंटीग्रेशन कर देंगे, फिर लगा देंगे माइनस। उसके बाद फर्स्ट फंक्शन हमारे पास क्या है, फर्स्ट फंक्शन है हमारे पास में sine pi by four plus x by two, तो इसे हमें क्या करना पड़ेगा, डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। इनटू सेकेंड फंक्शन को हमें इंटीग्रेट करना पड़ेगा, और जो भी वैल्यू आएगी उसको एक बार और हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, कर देंगे, कर देंगे। ठीक है, इतनी समझ में आई बात। अब इसको हम सॉल्व करते हैं। तो देखो यहां पर क्या साइन, ये क्या चल रहा है, I equal चल रहा है ना, I इक्वल में। तो I equal आया ये हमारे पास sine pi by four plus x by two into e power x, e power x का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, ई पावर एक्स हो जाएगा, और ये हमारा लिमिट यहाँ पे पुट होने लगेगी जीरो से टू पाई। ठीक है, समझते जाइएगा ध्यान से। माइनस यही चीज कर रहे हैं, यही चीज हम लोग क्वेश्चन वन में भी किए थे, टू में भी किए थे और थर्ड में भी कर रहे हैं, और आगे जितने भी क्वेश्चन होंगे इस तरह के उसमें भी हम लोग ऐसे ही करेंगे। बस आपको स्टेप बाय स्टेप जो स्टेप है उसको फॉलो करते जाना है। ठीक है, समझ में आया? और प्लस और माइनस का ध्यान रखना है, ब्रैकेट को अच्छे से लगाते चले जाना है। ठीक है, चलिए उसके बाद अब बात करते हैं हम लोग sine pi by four plus x by two का डिफ्रेंशिएशन। इसका डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, इसका डिफ्रेंशिएशन कितना होगा? ये एंगल में हमारे पास कितना है, एंगल में हमारे पास pi by four plus x by two है, तो इसका साइन का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा बताएंगे। साइन का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा ये cos pi by four plus x by two, और ये जो हमारे पास x के बाई टू में है, ये जो हमारे पास a जो कांस्टेंट आ रहा है, x के साथ में जो कांस्टेंट आ रहा है वो कहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, वो इसके साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है क्या कि जब sine pi by four plus x by two का डिफ्रेंशिएशन होगा तो कितना होगा, cos pi by four plus x by two, और ये x के साथ में जो कांस्टेंट है वो कहाँ पे आ जाएगा, मल्टीप्लाई में आ जाएगा। अगर इसी का हम लोग को क्या करना पड़ता, इंटीग्रेशन करना पड़ता, तो ये जो कांस्टेंट होता वो कहाँ पे आ जाता, डिवीजन में आ जाता। ये बात समझ में आ रही है क्या आप लोग को? ठीक है, क्लियर हो गई बात। X के साथ में जो कोफिशिएंट था, जो कोफिशिएंट मतलब वन बाई टू, इस वन बाई टू को हमने क्या कर दिया, बाहर में cos के और जो कि है वन बाई टू के साथ में मल्टीप्लाई कर दिया। क्लियर हो गई बात, ठीक है क्या? चलिए अब इंटू, इंटू क्या है, ई पावर एक्स का इंटीग्रेशन क्या, ई पावर एक्स, और इसका हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक बार और इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, कर लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद I equals to, अब हमें क्या करना है यहाँ पर, अपर लिमिट और माइनस लोअर लिमिट पुट कर दो। अपर लिमिट कितना हो जाएगा यहाँ पर, साइन x की जगह हमें क्या पुट करना है, टू पाई, तो पुट करो तो ये हो जाएगा sine pi by four plus two by by two, two pi by two, ऐसे ही आएगा, ठीक है। Into e power, into e power कितना हो जाएगा, टू पाई। ये हो गई हमारे पास अपर लिमिट। माइनस कर देंगे, लोअर लिमिट पुट करो तो क्या हो जाएगा, sine pi by four plus zero हो गया, क्योंकि x की क्या है, x बाई टू मतलब जीरो बाई टू, तो ये हो जाएगा zero into e power zero, e power में जीरो। ये क्या हो गया, upper limit minus lower limit, ठीक है क्या। ये हम इसको हम ऐसा बंद कर देते हैं ब्रैकेट में, ठीक है। अब आगे देखो, ये तो था किसका सोल्यूशन, इसका सोल्यूशन, ठीक है। अभी ये तो हमें बाकी है। अब यहाँ पे देखो वन बाई टू को हम बाहर कर देते हैं तो ये बन जाएगा minus one by two, zero से टू पाई, और ये क्या बन गया? Cos pi by four plus x by two into e power x into d x. समझ में आया? आप ध्यान से देखते जाएँगे, ध्यान से देखते जाएँगे, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब उसके बाद देखो, उसके बाद इसका हमें फिर से इंटीग्रेशन करना है। ये तो हमारा इंटीग्रेशन कंप्लीट कहाँ हुआ है, अभी तो इसको हम लोग को इंटीग्रेशन करना है इसका। यहाँ देखो कॉस आ रहा है, फिर से ई पावर एक्स आ जा रहा है। इसका कोई एक फिक्स वैल्यू आ रही है क्या जिसको हम लोग इंटीग्रेट करते हैं? हम लोग क्वेश्चन वन और टू में क्या आ रहा था, इसको सॉल्व करने के बाद फिर से जब हम इंटीग्रेट कर रहे थे तो वो इंटीग्रेशन हो जा रहा था, लेकिन इसमें हम लोग को इंटीग्रेशन फिर से करना है तो इसमें डायरेक्ट हमारे पास इंटीग्रेशन नहीं हो पा रहा है। तो अब इसको कैसे करेंगे? इसमें हम फिर से क्या लगाएँगे? बाई पार्ट लगाएँगे। इसमें हम लोग फिर से क्या लगाने वाले हैं? बाई पार्ट लगाने वाले हैं। समझ में आया? ध्यान से समझिएगा। इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास फिर से यहाँ पर एक फंक्शन और दूसरा फंक्शन दिख रहा है और साथ में मल्टीप्लाई दिख रहे हैं, तो इसका हम डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, तो इसमें हम लोग फिर से लगाने वाले हैं क्या? बाई पार्ट। ध्यान से समझेंगे, ठीक है। तो इसको तो हम सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारे पास हो गया I equal, क्या हो जाएगा ये, इसको एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लोगे तो क्या आ जाएगा? साइन, एलसीएम लोगे तो ये क्या आ जाएगा? फोर, यहाँ पे रहेगा पाई और यहाँ पे क्या हो जाएगा? फोर पाई हो जाएगा। तो इसको मैं फाइव पाई बाई फोर लिख दूं, इसको मैं क्या लिख दूं? फाइव पाई बाई फोर, समझ में आया ना? इसको मैं लिख देता हूं फाइव पाई बाई फोर, तो sine five pi by four, clear हो गई बात। इन टू ब्रैकेट लगा दो, into e power two pi, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, minus sine pi by four हो जाएगा ये, साइन पाई बाई फोर और इंटू ई पावर जीरो की वैल्यू कितनी होती है? वन, तो ये वन हो गया। इतना हमारा इसका सोल्यूशन आ गया अभी के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब इसको देखते हैं, माइनस वन बाई टू। अब इसको देखो, इसको देख रहे हैं तो एक बार फिर से ये क्या बन रहा है? बाई पार्ट बन रहा है। तो बाई पार्ट में हम लोग जानते हैं कि ई पावर एक्स आएगा, तो ई पावर एक्स को हम लोग को क्या करना है, इसको, इसको क्या लेना है हम लोग को, सेकंड फंक्शन लेना है, और जो कॉस वाला है इसको हम लोग फर्स्ट फंक्शन ले लेंगे। तो फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन हम लोग डिसाइड कर लिए, फिर इसको हम लोग एक बार क्या करेंगे, एक बार फिर से वन बाई टू में इस पूरे में एक बार फिर से हम लोग क्या करने वाले हैं, इंटीग्रेशन बाई पार्ट लगाने वाले। इस वजह से ये क्वेश्चन जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, बहुत बार आया भी है, ठीक है। चलिए अब इसमें हम लोग लगाने वाले हैं, तो फर्स्ट फंक्शन हमारे पास जो भी है क्या है, cos pi by four plus x by two, ये हमारा फर्स्ट फंक्शन है, इसको एज इट इज रख दिए। सेकेंड फंक्शन हमारे पास है ई पावर एक्स, उसका हम लोग डिफ्रेंशिएशन कर दिए, कर दिए जीरो से टू पाई में। फिर माइनस लगाएँगे, माइनस लगाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, d by d x of, ठीक है, d by d x of किसका, Cos pi by four plus x by two का, क्योंकि ये फ़र्स्ट फ़ंक्शन था। और जो सेकंड फ़ंक्शन है, इसका हम लोग को क्या करना है? इंटीग्रेशन करना है। और जो भी वैल्यू आएगी उसका फिर से एक बार ज़ीरो से टू पाई में क्या कर देना है? इंटीग्रेशन कर देना है। समझ में आया? ठीक है? क्लियर हो रही बात? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। फिर से यहाँ से आई चालू करते हैं। I equal अब बताओ sine pi by sine five pi by four की वैल्यू क्या होगी? साइन पाई बाई फोर की वैल्यू हम लोग पहले भी निकाल चुके हैं। कितनी होती है? Minus one by under root two. तो ये हो जाएगा e power two pi divide by under root two और माइनस में, है ना? Sine pi by five pi by four की value minus one by under root two होगी और ई पावर एक्स तो मल्टीप्लाई में है तो इतना मल्टीप्लाई में हो जाएगा। और ये minus sine pi by four, sine pi by four की वैल्यू कितनी होगी? One by under root two ही होगी। होगी क्या? होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो इसका हमारे पास सोल्यूशन आ गया इतना कुछ। अब देखो ये माइनस वन बाई टू, ये ब्रैकेट लग गया। अब हम इसको सॉल्व कर रहे हैं तो करो इसको सॉल्व। तो ये क्या हो जाएगा? Cos pi by four plus x by two और ई पावर एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा? ई पावर एक्स। और क्या? और क्या? और लिमिट हमारे पास कितनी आएगी? लिमिट आएगी ज़ीरो से टू पाई, है ना? ऐसे ही तो कर रहे थे क्या? ठीक है। और देखो, फिर ये माइनस हो गया। इसका जब हम इंटीग्रेशन करेंगे, ध्यान से देखना, जब हम cos pi by four plus x by two का क्या करेंगे? डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा? Cos का डिफ्रेंशिएशन क्या है? माइनस साइन। तो ये माइनस है तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस बन जाएगा। बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। उसके बाद क्या वैल्यू आएगी? Sine pi by four plus x by two. और क्या आएगा? वन बाई टू भी तो आएगा क्या मल्टीप्लाई में, क्योंकि एक्स का कोफिशिएंट जो है वन बाई टू कहाँ पे आएगा? मल्टीप्लाई में आएगा। ध्यान से समझिएगा, ठीक है? इस वजह से ये one by two sine pi by four into x by two आ गया। और ई पावर एक्स का हम इंटीग्रेशन जानते हैं कितना होता है, ई पावर एक्स। अब ये जो भी वैल्यू आई है, जो भी वैल्यू आई है उसको हम लोग को क्या करना पड़ेगा? एक बार और इंटीग्रेशन करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा भाई? करना पड़ेगा भाई, करना पड़ेगा ना। चलिए, इसीलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आप देखो, ध्यान से देखो, ई पा ई इक्वल में अब ये जो वैल्यू है यहाँ पे माइनस अगर मैं कॉमन कर लूँ तो माइनस कॉमन कर लिए और माइनस कॉमन करके क्या हो जाएगा, e power two pi plus one divide by under root two, ऐसा लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, ठीक है। अब आगे देखो माइनस में यहाँ पर हम लोग वैल्यू पुट कर देते हैं। हम ये देखो, आप देखो ध्यान से देखिएगा, ये जो माइनस वन बाई टू है इस पूरे ब्रैकेट में हम लोग क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। इस पूरे ब्रैकेट में हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस वन बाई टू किसके साथ में, cos pi by four plus x by two into e power x. और लिमिट अभी तो हम लोग लगाए ही कहाँ हैं, अभी हम लोग लिमिट नहीं लगाए भाई, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और फिर माइनस वन बाई टू का जब इसके साथ में होगा तो वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन बाई फोर आ जाएगी क्या, ये भी तो वन बाई टू है और ये वन बाई टू, ये वन बाई टू क्या हो जाएगा, माइनस वन बाई फोर हो जाएगा, हो जाएगा क्या। और देखो ध्यान से, जीरो से टू पाई ये हो जाएगा sine pi by four plus x by two into e power x into d x. ऐसा कुछ हमें दिख रहा है क्या, ध्यान से देखो, ऐसा कुछ दिख रहा है क्या, बिल्कुल। अब देखो, अब यहीं पे गेम चेंज होगा। अब यहाँ पर क्या होने वाला है, गेम चेंजिंग होने वाला है। कैसे, अब सबसे पहले स्टार्टिंग में चलते हैं। स्टार्टिंग में क्या चलते हैं, स्टार्टिंग में चलते हैं कि जीरो से टू पाई, जीरो से two pi e power x into sine pi by four plus x by two into d x को हमने क्या लिया था, हमने I put किया था। क्या पुट किया था, I put किया था। अब ध्यान से देखो, यहां पे ध्यान से देखेंगे, यहां देखो, यहां देखो, दे देखो ना भाई, हाँ हाँ हाँ। अब देखो लिमिट जीरो से two pi sine pi by four plus x by two into e power d x, ये वैल्यू किसकी है, ये वैल्यू तो आई के इक्वल है कि नहीं है, बताओ। ये वाली वैल्यू जो है वो आई के इक्वल है कि नहीं, क्योंकि हम स्टार्टिंग में क्या ले लिए थे, पुट कर लिए थे कि I equals to, जो हमारा क्वेश्चन था वही तो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ही तो है क्या, ये है कि नहीं। तो इस पूरे वैल्यू को हम लोग क्या ले लेते हैं, आई ले लेते हैं। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं आया? इस पूरे वैल्यू को हम लोग क्या ले लेते हैं, आई। तो ये क्या बन जाएगा, minus one by four I. ये क्या बन जाएगा, माइनस आई बाई फोर। ये पूरा टर्म क्या बनेगा, माइनस आई बाई फोर बनेगा। बनेगा नहीं, बनेगा कि नहीं बनेगा? और यहां पर भी तो आई तो चल ही रहा है, यहां पर आई तो चल ही रहा है। तो इस माइनस आई बाई फोर को हम इधर साइड ले जाते हैं, किधर साइड, इधर साइड। तो क्या बनेगा, आई तो है ही साथ में और प्लस आई बाई फोर हो जाएगा। ये चीज समझ में आई कि नहीं आई? अगर ये चीज समझ में आ गई तो आपका खेल बन गया था। इस पूरे क्वेश्चन को हम लोग, हम लोग ने क्या लेके चले, आई लेके चले। तो ये क्या वैल्यू हो जाएगी, माइनस आई बाई फोर। और इस माइनस आई बाई फोर को हम कहाँ ले जाएंगे, इधर साइड में जहां पे आई चल रहा है, तो i plus I by four हो जाएगा। समझ में आया? और इक्वल में क्या आएगा, ये पूरी वैल्यू, ये पूरी वैल्यू हमारी इक्वल में रहेगी। तो देखो ये तो हमारा माइनस चल रहा था, e power x plus one by under root ही था, ठीक है। अब इसको देखो माइनस वन बाई टू, इसमें हम लोग लिमिट पुट कर देते हैं। चलिए पुट करते हैं लिमिट। देखो Cos pi by four plus कितना होगा ये? टू पाई बाई टू, ऐसे ही होगा, टू पाई बाई टू है ना, और इन टू ई पावर क्या हो जाएगा? टू पाई, यही रहेगा, ठीक है। माइनस में और देखो क्या हो जाएगा, cos pi by four plus ये क्या हो जाएगा? जीरो और इंटू ई पावर जीरो, ऐसे ही कुछ आएगा क्या? ऐसे ही आएगा। अपर लिमिट हमारे पास टू पाई है तो कॉस में पुट किए pi by four plus x की जगह टू पाई और by two into e power two pi minus cos pi by four और ई पावर जीरो, ठीक है, इतना ही आएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा, फाइव आई बाई फोर आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं आया भाई? एलसीएम ले लेंगे, इतना बन जाएगा। और यहाँ देखो minus e power minus e power two x है ना भाई, ये तो एक्स नहीं है, टू एक्स है। अ, क्या करेंगे, ये रफ से हम इतना हटा दिए और फिर इसको हम लोग क्या लिखेंगे, ये तो टू पाई ही चल रहा है ना भाई, ये देखो ई पावर टू पाई, तो ई पावर ये भी इसको हटा दो, इसको भी हटा दो, ये हमारा हट गया। और ये क्या है, ये है ई पावर टू पाई है ना, plus one divide by under root two minus one by two. यहाँ देखो अब क्या कॉस, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, इसको भी सॉल्व करने से cos five pi by four आ रहा है, ये फाइव पाई बाई फोर आएगा कि नहीं आएगा, आएगा। अब cos five pi by four को सॉल्व कर लो तो क्या हो जाएगा, cos pi plus pi by four लिख सकते हैं, फाइव पाई बाई फोर को ऐसे ही तो हम सॉल्व किए थे ना साइन वाले को, तो कॉस वाले के भी सॉल्व कर लो, तो साइन क्या हो जाएगा pi plus pi by four, और पाई प्लस किसमें आ रहा है, थर्ड कोऑर्डिनेट में आ रहा है, थर्ड कोऑर्डिनेट में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारा नेगेटिव में चला जाएगा, minus cos pi by four आ जाएगा, और माइनस कॉस हम जानते हैं कॉस पाई बाई फोर की वैल्यू कितनी होती है, one by under root two, तो इसकी भी वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस में, माइनस में one by under root two और साथ में क्या है ई पावर टू पाई है ना, माइनस में यहाँ देखो कॉस पाई बाई फोर बचेगा, क्या बचेगा कॉस पाई बाई फोर, और कॉस पाई बाई फोर हम जानते हैं कितना होता है one by under root two, बचेगा कि नहीं बचेगा इतना, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये कितनी वैल्यू आ गई five I by four minus में, माइनस में क्या e power two pi plus one divide by under root two, और यहाँ पे माइनस कॉमन लेंगे तो ये क्या बन जाएगा प्लस बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, और ये है वन बाई टू, और यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी e power two pi plus one by under root two, ऐसा ही कुछ आएगा क्या, माइनस दोनों में कॉमन कर लेंगे, यहाँ प्लस बन जाएगा, ये वन बाई टू है, e power two two pi plus one divide by under root two, ऐसे ही बनेगा, ठीक है। अब देखो ये तो हो ही गया है सॉल्व, और सॉल्व करना है तो और सॉल्व कर सकते हैं। अब दोनों में e power two pi plus one by under root two दोनों में कॉमन आ रहा है तो कॉमन कर लो, क्या हो जाएगा, e power two pi plus one divide by under root two, common कर लिए, यहाँ पे बना माइनस वन, यहाँ पे बना वन बाई टू, इसको सॉल्व कर लो, कितना होगा, माइनस टू प्लस वन कितना होगा, माइनस वन बाई टू, तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस में e power two pi plus one divide by two under root two, और ये किसकी वैल्यू है, फाइव आई बाई फोर की वैल्यू है। हमें चाहिए किसकी वैल्यू, हमें चाहिए किसकी वैल्यू, हमें तो वैल्यू चाहिए आई की, तो आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, आई की वैल्यू हो जाएगी माइनस में, माइनस में क्या, one by two under root two, और क्या ये किसका मल्टीप्लाई होगा यहाँ पे, फोर बाई फाइव का, तो ये हो जाएगा फोर बाई फाइव और कितना, e power two pi plus one हो जाएगा। ये टू से टू हमारा कैंसिल हो गया, यहाँ पे टू आया, तो आई की हमारे पास फाइनल वैल्यू आएगी minus two divide by five under root two e power two pi plus one. यही हमारा क्या आ गया, फाइनल आंसर आ गया। ठीक है, समझ में आया? तो minus two by five under root two e power two pi plus one, ये हमारा आंसर है। तो इस तरह से हमें क्या बनाना है, क्वेश्चंस को बनाने हैं। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ तो आपको समझ में आएगा क्या क्या किया हमने। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन था, ये हमारे पास क्वेश्चन था। इसको हमने सबसे पहले आई के इक्वल कर दिया। आई को इक्वल करने के बाद यहाँ पर हम लोग ने बाई पार्ट लगाया, बाई पार्ट लगा के सॉल्व किया तो ये यहाँ पे क्या बन रहा था, फिर से दो, दो फंक्शन बन रहा थे, तो दोनों फंक्शन के लिए हम लोग यहाँ फिर से बाई पार्ट अप्लाई किए। बाई पार्ट अप्लाने के, अप्लाई करने के बाद यहाँ पे फिर से क्या बन गया, वही क्वेश्चन बन गया, साइन में वही क्वेश्चन बन गया। तो उसको हम जो आई लिए थे उसको यहाँ पे I put करके आई को उधर ले गए तो i plus i by four बन गया। आई बाई फोर बनने के बाद इसको सॉल्व कर लिए और फिर लास्ट में हम लोग आई की वैल्यू फाइंड कर दिए, जो कि इतनी वैल्यू आनी है। समझ में आया क्या? आया क्या बेडू समझ में? ठीक है, एक और क्वेश्चन बनाए, एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, उससे और आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो देखिए हमारा एक लास्ट क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब इसमें फिर से क्या बोल रहा है, इस वैल्यू को हमें फाइंड करना है और वैल्यू जो है हमारे पास इंटीग्रेशन में है वो लिमिट है पाई बाई फोर से पाई बाई टू में, और cos two x into cos two x into log sine x into d x लिखा हुआ है। ठीक है, इसे हम लोग फिर से कैसे, अ, किस तरह से सॉल्व करेंगे, बाई पार्ट से सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि हमें दिख रहा है कि ये जो cos टू एक्स है वो एक क्या है, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है। ये जो हमारे पास cos टू एक्स दिख रहा है वो क्या दिख रहा है आपको, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन दिख रहा है, और जो लाइक, अ, लॉग साइन एक्स दिख रहा है, अब बताओ लॉग साइन एक्स कौन सा फंक्शन होगा, क्या वो लॉग होगा या फिर ट्रिग्नोमेट्री होगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। जो लॉग साइन एक्स है वो कौन सा फ़ंक्शन हम लोग लेके चलेंगे यहाँ पे? लॉग साइन एक्स को क्या मैं लॉग लूँगा या फिर ट्रिग्नोमेट्री लूँगा? ध्यान से बताएँगे, ठीक है? तो हमेशा याद रखेंगे जो भी बाहर में होगा, मतलब ये लॉग के एंगल में आ रहा है ना भाई, तो ये हम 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 लोग इसको कौन सा लेंगे? लॉगरिथमिक फ़ंक्शन लेंगे। इसको लॉगरिथमिक फ़ंक्शन से हम लोग क्या करेंगे? सॉल्व करेंगे। समझ में आया? तो ये हमारा फ़र्स्ट ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है और ये हमारा लॉग का फ़ंक्शन है। अब फिर से देखो, आई लेट में हम लोग ऊपर से नीचे जाएँगे तो आई हमारा क्या है? इनवर्स है, तो आ नहीं रहा है अभी, ठीक है। उसके बाद आगे देखेंगे क्वेश्चन जब आएगा। उसके बाद दूसरा I L, कौन सा फ़ंक्शन आया? लॉग का फ़ंक्शन आया। तो जब जैसे ही लॉग का फ़ंक्शन आ गया तो ये फ़र्स्ट हो गया, तो ये हमेशा सेकंड फ़ंक्शन हो जाएगा। अब हम जैसे ही जान गए कि फ़र्स्ट फ़ंक्शन है और ये हमारा सेकंड फ़ंक्शन है, उसके बाद हम क्या कर देते हैं, इसमें हम लोग अप्लाई कर देंगे इंटीग्रेशन बाय पार्ट, ठीक है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट। अब फिर से अप्लाई कर लेंगे। कैसे कैसे करेंगे इसमें ध्यान से देखते जाएँगे। इसको हम लोग क्या ले लेंगे, आई के इक्वल ले लेंगे, हम लोग इसको आई के इक्वल ले लेंगे, हम लोग इसको आई के इक्वल ले लिए, है ना। इक्वल लेने के बाद उसके बाद फ़र्स्ट फ़ंक्शन क्या है, लॉग साइन एक्स, इसको हम एज it is रख दिए। उसके बाद इंटू लगाए और सेकंड फ़ंक्शन हमारे पास क्या है, कॉस टू एक्स, और इस कॉस टू एक्स का हम इंटीग्रेशन कर देंगे। कितने कितने बीच में, कितने कितने के बीच में करना है, हमें करना है पाई बाई फोर से पाई बाई टू के बीच में करना है। ये हमारा हो गया first function as it is, second function integration minus. अब क्या फ़र्स्ट फ़ंक्शन जो हमारे पास था डी बाई डी एक्स, कौन सा, लॉग साइन एक्स का, इसे हमें क्या कर देना है, डिफ्रेंशिएट कर देना है इनटू सेकेंड फ़ंक्शन हमारे पास है कॉस टू एक्स का, इसको हमें क्या कर देना है, मतलब इसे हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। जो भी वैल्यू आएगी यहाँ से उसका हमें एक बार और इंटीग्रेशन करना है, किनके किनके बीच में, पाई बाई फोर से पाई बाई टू के बीच में, और ये हमारा dx हो गया। यही चीज़ करना था, यही चीज़ हम लोग कर लिए। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, करें चलिए। I equals to ये हो जाएगा हमारे पास में लॉग साइन एक्स। अब बताओ cos टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, cos टू एक्स का यहाँ dx भी लगा दो ना, यहाँ dx लगा दो, तो cos टू एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा हमारे पास में sine two x by two. ऐसा ही होता है क्या इंटीग्रेशन, है ना। और लिमिट हमारे पास क्या रहेगी, पाई बाई फोर से पाई बाई टू के बीच में रहेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, माइनस, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लॉग साइन एक्स का हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। तो लॉग पहले किसका होगा, लॉग का होगा, तो लॉग का क्या था, कैसा होता है, वन बाई साइन एक्स हो जाएगा। तो भाई जो एंगल में जो नंबर लिखा रहता है वो डिवाइड में आ जाता है, तो वन बाई साइन एक्स हो गया। अब साइन एक्स का करेंगे तो इंटीग्रेशन क्या आएगा, कॉस एक्स आ जाएगा। ये चीज समझ में आया कि नहीं आया?
लॉग साइन एक्स का पहले हम इंटीग्रेशन करेंगे तो वन बाई साइन एक्स आएगा, फिर साइन एक्स का करेंगे तो कॉस एक्स आ जाएगा, ऐसे ही तो है क्या? ठीक है। इंटू यहाँ पे क्या आएगा? कॉस टू एक्स का हमें इंटीग्रेशन करना है तो क्या बन जाएगा ये? Sine two x by two, यही बन जाएगा। ठीक है ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, एक बार और इंटीग्रेशन करना है भाई, लिमिट हमारी ज़ीरो ज़ीरो नहीं है, पाई बाई फोर से पाई बाई टू है, और ये हमारा डी एक्स हो गया। ठीक है क्या? चलिए आगे फिर से बढ़ते हैं। I equal, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, लिमिट बस पुट करनी है, कर देते हैं limit put. One by two को बाहर ले जाते हैं क्योंकि उसका कोई काम है नहीं। अब लिमिट पुट करते हैं, पहले क्या करेंगे, पाई बाई टू पुट करेंगे, करो log sine pi by two, क्या log sine pi by two into, into में क्या sine two into pi by two, इतना आएगा, आएगा, आ गया, माइनस लगा दो। अब पाई बाई फोर पुट करो तो log sine pi by four into, into क्या साइन इंटू आएगा, ये हमारे पास हो गया upper limit minus lower limit, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, माइनस लगा दो। अब इसको सॉल्व करो तो ये वन बाई टू बाहर आ गया, ये हमारा वन बाई टू बाहर आ गया, अंदर में क्या बचेगा, पाई बाई फोर है और ये पाई बाई टू है, अंदर में बचेगा हमारे पास में cos x divide by sine x और इंटू साइन टू एक्स है। अभी साइन टू एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, इस साइन टू एक्स को हम लोग two sine x into cos x लिख सकते हैं कि नहीं, थोड़ा सा साइड कर दो, इंटू कॉस एक्स लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये साइन से साइन हमारा कैंसिल हो गया और ये हो गया हमारा डी एक्स, और ये टू से टू भी हमारा कैंसिल हो गया, कैंसिल हो गया कि नहीं हो गया, हो गया। बचा क्या यहाँ पे, कॉस स्क्वायर एक्स, क्या बचेगा, कॉस स्क्वायर एक्स। तो ये हो गया हमारा I equal one by two. अब यहाँ पे ध्यान से देखियो, यहाँ पे ध्यान से देखियो, क्या log sine pi by four, sine pi by sorry pi by two, sine pi by two कितना वन, और लॉग वन की वैल्यू कितनी हो गई जीरो, तो ये ये पूरा टर्म जीरो ये हो जाएगा, तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो ये वाला हमारा जो पहला टर्म है वो जीरो बन गया, माइनस यहाँ देखो log sine pi by four, pi by four sine pi by four की वैल्यू क्या होती है one by under root two, तो ये लिख दो भाई log one by under root two लिख दिए, इंटू साइन ये क्या हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या साइन पाई बाई फोर, और साइन पाई बाई फोर कितना होता है वन होता है, तो मतलब इतना आ गया, आ गया कि नहीं आ गया भाई, आ गया। अब आगे देखो माइनस में यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा हमारा पाई बाई फोर से पाई बाई टू, और क्या बचा कॉस स्क्वायर एक्स, और ये बचा डी एक्स। समझ में आ गया?
अरे आ गया कि नहीं समझ में, बताओ। अब आगे देखो I equals to, अब इस वन बाई टू के यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये माइनस बन गया, ये वन बाई टू बन गया, लॉग बन गया। अब इस अंडर रूट टू को ऊपर ले जाते हैं, अंडर रूट टू को ऊपर ले जाएंगे तो क्या बनेगा, ये बनेगा टू पावर में माइनस वन बाई टू, बनेगा कि नहीं बनेगा, टू पावर में माइनस वन बाई टू बनेगा कि नहीं, बन जाएगा, है ना, बनेगा कि नहीं बनेगा, बन जाएगा भाई। चलो माइनस, अब यहाँ देखो कॉस स्क्वायर एक्स लिखा है, क्या लिखा हुआ है, कॉस स्क्वायर एक्स। और हम जानते हैं, हम लोग पहले वीडियो में हम लोग ने देखा हुआ है कि अगर साइन स्क्वायर एक्स हो, कॉस स्क्वायर एक्स हो, साइन क्यूब एक्स हो, साइन कॉस क्यूब एक्स हो, तो उसे हम किस तरह से सॉल्व करते हैं। तो जब भी साइन या फिर साइन स्क्वायर एक्स या फिर कॉस स्क्वायर एक्स दिखेगा तो हमें क्या करना है, वहां पर कॉस टू एक्स वाले फॉर्मूले को अप्लाई करना है। चलो एक बार और देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास कॉस टू एक्स के दो फॉर्मूले, एक होता है one minus two sine square x, दूसरा होता है two cos square x minus one. तो हमें क्या चाहिए, कॉस की वैल्यू चाहिए, तो हम दूसरा फॉर्मूला लगाएंगे two cos x, two cos square x minus one. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, cos two x plus one by two, ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू हो जाएगी। तो इस कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, क्या वैल्यू है, cos two x plus one by two, ठीक है। तो ये हमारे पास इंटीग्रेशन हो जाएगा ज़ीरो पाई बाई फोर से पाई बाई टू। यहाँ पर हम लोग को क्या पुट करना है, cos two x plus one by two, और ये हो जाएगा हमारा डी एक्स। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं आया, आ गया। अब आगे देखो, ये है I equal, दूसरा पेन चेंज कर लेते हैं भाई, ये वाला लिख लेते हैं। चलो अब ये जो है ये तो लॉग की पावर में है, लॉग की पावर में लॉग की प्रॉपर्टी यहाँ पे अप्लाई होगी तो माइनस वन बाई टू इधर आ जाएगा, तो क्या बनेगा, प्लस का वन बाई फोर बन जाएगा भाई, बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, बन जाएगा। और ये क्या बनेगा, लॉग टू बन जाएगा। समझ में आया। तो लॉग की प्रॉपर्टी आपको कहीं पर भी अलग से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, कहीं पर भी इनइक्वलिटी और लॉग की प्रॉपर्टी कहीं पर भी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो वो प्रॉपर्टी आपको पता होनी चाहिए। माइनस वन बाई टू हमने बाहर कर दिया। अब बचा यहाँ पर क्या, एक बार इंटीग्रेशन कर दो यार, direct integration, one by two बाहर कर दिए, कॉस टू एक्स। अब कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे कितना आएगा, कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे sine two x by two आएगा, प्लस एक्स का इंटीग्रेशन कितना आएगा, एक्स आएगा। और ये हमारे पास जो लिमिट, हमारे पास लिमिट क्या थी, इसको गायब कर दो, और ये हमारे पास लिमिट, लिमिट आ गई हमारे पास पाई बाई फोर से पाई बाई टू। ये चीज़ समझ में आया ना कैसे कर दिए, ये बाई टू बाहर आ गया था, ये माइनस वन बाई टू बाहर आ गया, अंदर में बचा था cos two x plus one, cos two x का इंटीग्रेशन किए sine two x by two आया, वन का इंटीग्रेशन किए एक्स आ गया, ठीक है। I equal ये कितना आ गया, one by four log two, one by four log two, ठीक है, माइनस वन बाई टू। अब कर लो भाई, चलो कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, Upper limit pi by four pi by two put करो तो ये हो जाएगा sine two into pi by two और ये बाई टू है। प्लस क्या आएगा यहाँ पर? पाई बाई टू आ जाएगा। तो ये क्या है? ये क्या है? ब्रैकेट ब्रैकेट दूसरा ब्रैकेट लगा दो। दूसरा ब्रैकेट लगा देंगे हमारे पास में। तो ये वाला ब्रैकेट लगा दो, ये ब्रैकेट लगा दो, ठीक है? ये हो गई हमारे पास अपर लिमिट, हो गई माइनस। लोअर लिमिट पुट करते हैं तो लोअर लिमिट क्या है? Sine two into pi by four, sine two into pi by four divide by two, और एक्स की जगह क्या रखेंगे? Lower limit pi by four. तो ये हमारा एक बन गया, ठीक है? अब उसके बाद देखो, इसको बाद, उसके बाद यहाँ पे सॉल्व हो गया, क्या? I equals to one by four log two minus one by two. यहाँ देखो, ये टू से टू हमारा कैंसिल, बचा क्या? साइन पाई। साइन पाई क्या होता है? Sine pi, sine two pi, sine three pi, सारी वैल्यू कितनी होती है? जीरो। तो ये वैल्यू हमारी पूरे बन गई कितनी? जीरो बन गई। तो ये हो गया zero plus pi by two, ठीक है? आगे बढ़ते हैं माइनस में। यहाँ पे क्या है? ये टू से टू कैंसिल हुआ, बचा साइन पाई बाई टू, और साइन पाई बाई टू कितना होता है? वन। तो ये बना वन बाई टू और ये बना पाई बाई फोर, ठीक है? सारा इंटीग्रेशन हमारा बन गया यहाँ पर। और ये इसको हम लोग लिख लेते हैं, one by four log two minus, minus का अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस वन बाई टू का पाई बाई टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है? अब उसके बाद माइनस वन बाई टू का माइनस वन बाई टू के साथ करेंगे तो प्लस वन बाई फोर, उसके बाद माइनस वन बाई टू का प्लस पाई बाई फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस पाई बाई एट बन जाएगा। समझ में आ रहा है? ठीक है, ये हमारा बन गया। अब यहाँ पे one by four, one by four है, कॉमन लेना है तो कॉमन ले लो, तो ये वन बाई फोर कॉमन आ गया, यहाँ पे बनेगा लॉग टू और क्या बनेगा? प्लस वन बन जाएगा। यहाँ से माइनस अगर पाई बाई कितना, pi by two, pi by four रहने दो यार, पाई बाई फोर और ये पाई बाई एट, यही हमारा क्या बन गया, आंसर बन गया। ठीक है, समझ में आया? तो इस तरह से हमें क्या करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जब हम लोग किसका इंटीग्रेशन बाय पार्ट वाले जो कॉन्सेप्ट है उसमें हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे, क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे होंगे, जब दो अलग-अलग फंक्शन किसमें होंगे, मल्टीप्लिकेशन में होंगे, तब हमें ये ध्यान रखना है कि हमें वहां पर इंटीग्रेशन बाय पार्ट अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना है, आई लेट को कैसे याद रखना है, ऊपर से नीचे की तरफ हमें देखना है। तो ये क्वेश्चन हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।